Friends, welcome to my YouTube channel Asha jadli inspirational videos and thoughts. आज आप सोच रहे होंगे कि मैडम तो खाना बनाने वाला डालती हैं, लेकिन आज ये अमरूद क्यों दिखा रही हैं। देखिए, आप आजकल गजब की सर्दी पड़ रही है, बहुत ठंड है। इस ठंड में fruits खाने का मन करता है और लेकिन हम ये सोचते हैं कि fruits बहुत ठंडे हैं, कैसे खाए जाएंगे। तो आज हम आपको इसका एक आसान तरीका बताते हैं। देखिए, ये अमरूद रखे हुए हैं। आप इन अमरूदों को, जो भी आपके पास कोई भी फ्रूट हो, चाहे वो केला हो, एप्पल हो, जो भी आप fruits लेके आते हैं, उन fruits को आपको गर्म पानी में, जो बहुत गर्म, अ, बॉयल पानी होता है, उसमें तेज गर्म पानी में आप अपने fruits को डुबा लीजिए। देखिए, fruits को जब आप इन्हें कम से कम पाँच मिनट तक डुबाएंगे और फिर उसको एक लिड से इसको ढक दीजिए और पानी थोड़ा ऊपर तक हो, वो fruits के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। और जैसे ही आप इसके ऊपर लिड रखेंगे वो, और इसको पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में बिल्कुल छोड़ देंगे तो वो बहुत ही अच्छे खाने लायक हो जाएंगे। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। अब हम लिड को हटाकर और उसके fruits को निकाल लेंगे और उन्हें पील करके या जैसा भी आपको सही लगता हो उसके छोटे-छोटे स्लाइसेस काट लेंगे। दस मिनट बाद इनको fruits को निकालकर आप उनको स्लाइस के रूप में काट लीजिएगा। ये अमरूद है और आप विश्वास नहीं करेंगे कि ये जो बहुत ज़्यादा चिल्ड ठंडे होते हैं, मतलब लग-, ठंड, ठंडे में हमें फ्रिज में भी नहीं रखने हैं, लेकिन अगर हम इन्हें गर्म पानी में भिगा देते हैं तो वो बहुत ही अच्छे से, अ, कम ठंडे हो जाते हैं। एक निवाया वाली, अ, टेस्ट आ जाता है उसके अंदर और सॉफ्ट हो जाते हैं और खाने में बहुत ही उम्मीद अच्छे लगते हैं, बहुत लाजवाब लगते हैं। तो आ गया आपको मज़ा गरम-गरम fruits को खाने में। अगर आपके पास ओवन है, माइक्रोवेव, तो माइक्रोवेव में भी सिर्फ थर्टी सेकेंड्स में अगर आप इसको रखेंगे तो आपके fruits बहुत अच्छे से थोड़े से गर्म होके, यानी कि उनके अंदर जो ठंडापन होता है वो ख़त्म हो चुका होता है। आइए हम आपको दिखाते हैं माइक्रोवेव ओवन में, अ, माइक्रोवेव सेफ बाउल्स में, ये मेरे पास वही है, माइक्रोवेव, अ, सेफ बाउल है। मैंने इसके अंदर, अ, रख दिए हैं अमरूद को पीसेस काट कर, आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए, अब मैं इनको माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड्स के लिए रख दूंगी। ये अब हमने यहाँ पर माइक्रोवेव में रख दिया है। अब हम माइक्रोवेव के मोड में जाएंगे, माइक्रोवेव का स-, दबा के बटन। अब इसमें सिर्फ थर्टी सेकेंड्स वाला ऑप्शन को आपको दिख रहा होगा, थर्टी सेकेंड ऑप्शन में हमने रख दिया है। अब हमने स्टार्ट कर दिया है, तो विद इन थर्टी सेकेंड्स आप देखेंगे कि ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुके होंगे।
देखिए, इस समय एंड का ऑप्शन आ गया है, थर्टी सेकेंड्स हो चुके हैं। अब आपके सामने हम ये दरवाज़ा इसका खोल के दिखाएंगे और ये जो आपके अमरूद हैं ये खाने में बहुत ही अच्छे टेस्ट, इसके अंदर जितना ठंडापन था, बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है, सिर्फ थर्टी सेकेंड्स, थर्टी सेकेंड्स में इसमें बहुत अच्छे से माइक्रोवेव में ये गर्म हो जाते हैं, जो कि खाने लायक हो जाते हैं, उबलते नहीं हैं। तो आप इस एक्सपेरिमेंट को ट्राई कीजिएगा, कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये सेक्शन कैसा लगा। और मैं ये चाहूँगी कि आप सभी इस चीज़ को ट्राई करें, चाहे गर्म पानी में या माइक्रोवेव ओवन में। आपके अमरूद खाने के लिए एकदम रेडी, ठंडापन ख़त्म हो चुका होगा हम और हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होगा। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो ये पसंद आया होगा। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Have a nice day.